नमस्कार, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज बात करेंगे हम एक इंपॉर्टेंट वेल्डिंग की जिसका नाम है thermit welding. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बात करेंगे एकदम बेसिक से। तो thermit welding है हमारी एक फ्यूज़न वेल्डिंग का टाइप। ये है हमारा एक फ्यूज़न वेल्डिंग का टाइप। और फ्यूज़न वेल्डिंग वह वेल्डिंग होती है जिसको होमोजीनियस वेल्डिंग भी कहा जाता है या लिक्विड स्टेट वेल्डिंग भी कहा जाता है। अब बात करते हैं हम ये thermit welding होती क्या है। Thermit welding को समझने से पहले हम एक वर्ड को समझते हैं जिसका नाम है थर्मिट। देखिए ये जो थर्मिट वर्ड है ये एक वर्ड थर्माइट से लिया गया है, यानी इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, इस वर्ड से, थर्माइट से। अब ये थर्माइट क्या है इसको समझिए। देखिए थर्माइट जो है एल्युमिनियम का और आयरन ऑक्साइड का, ठीक है, एक पाउडर फॉर्म में बहुत फाइन पार्टिकल्स और पाउडर फॉर्म में एक मिश्रण होता है। इससे ये थोड़ा हमें आइडिया लगा कि अगर हम इस एल्युमिनियम ऑक्साइड और आयरन ऑक्साइड का एक पाउडर फॉर्म में यूज़ करेंगे और उसका यूज़ हम वेल्डिंग करने में करेंगे तो इस तरह की वेल्डिंग को कहते हैं हम thermit welding. और ये किस टाइप की वेल्डिंग है, एक तरह से समझ लीजिए केमिकल रिएक्शन टाइप की वेल्डिंग है, यानी इसमें केमिकल रिएक्शन होता है और उसके बाद ही हीट प्रोड्यूस होती है, उस हीट से मेटल मेल्ट होता है और हमारे कैविटी में भरा जाता है। अब थोड़ा बात करते हैं इसके अंदर होने वाले केमिकल रिएक्शन की, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए जैसा मैंने अभी कहा thermit welding में हम रिएक्शन करवाते हैं थर्माइट पाउडर की, और थर्माइट पाउडर होता क्या है, ये हमारा एल्युमिनियम, एल्युमिनियम में एल लिख देता हूँ, और आयरन ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड का केमिकल फॉर्मूला होता है F E three O four, ठीक है, इसका हम रिएक्शन करवाते हैं। अब यहाँ से हमारी वेल्डिंग शुरू हो गई है। देखिए जब हम इसका रिएक्शन करवाएंगे तो होता क्या है, ये एल्युमिनियम इस ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कर लेता है और रिएक्शन करके बनाता है एल्युमिनियम ऑक्साइड। ये इसने रिएक्शन करके बना दिया aluminium oxide A L two O three. यहाँ बचा आयरन, आयरन सेपरेट हो जाता है, तो यहाँ पे हमारा आयरन सेपरेट हो गया। साथ में जब ये रिएक्शन होती है तो हमारी बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है, तो यानी इससे हमारी प्रोड्यूस हुई हीट, और लगभग लगभग इसमें जो हीट प्रोड्यूस होती है वो हमारी 3000 डिग्री सेंटीग्रेड तक होती है। तो एक बहुत हाई टेम्परेचर है, 3000 डिग्री टेम्परेचर जो है आयरन का लगभग लगभग दो गुना टेम्परेचर है, यानी आयरन को क्या एक सुपर हीटेड स्टेट में ले जाएगा और उसे पूरा मेल्ट कर देगा। अब इसमें एक चीज़ समझिए, एल्युमिनियम ऑक्साइड क्या है? देखिए एल्युमिनियम ऑक्साइड, आप इसकी केमिकल रिएक्शन को बैलेंस कर लीजिएगा, मैंने आपको एक बेसिक समझाने के लिए लिखी है। एल्युमिनियम ऑक्साइड एक तरह का स्लैग है, और स्लैग कहते किसे हैं? ये एक मेल होता है। मेल मतलब जिसका हम यूज नहीं करते, और ये हमारा जो मोल्टन मेटल होता है आयरन, उसकी सरफेस के ऊपर हल्का होने के कारण तैरने लग जाता है। अगर ये ऊपर तैरता है तो दो काम करता है, एक तो ये हमारे ऑक्साइड से बचाता है, यानी सराउंडिंग एयर में जो भी ऑक्सीजन है उसका मेटल के साथ कांटेक्ट होने से बचाता है, जिस कारण हमें प्योर फॉर्म में हमारा, अ, मेटल मिलता है, यानी वेल्ड मिलेगा। मगर यहाँ पे एक चीज़ देखिए, यहाँ जो हमारा रिएक्शन हुआ, ये जो रिएक्शन है ये किस टाइप का वेल्ड, किस टाइप का रिएक्शन है, ये भी एमसीक्यू में पूछ सकता है। तो देखिए दोस्तों, thermit welding में जो ये रिएक्शन होता है इसको कहा जाता है एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एक्सोथर्मिक रिएक्शन, ठीक है। एक्सोथर्मिक का मतलब होता है, हिंदी में से ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। ऊष्माक्षेपी या एक्सोथर्मिक रिएक्शन में होता क्या है, हीट रिलीज होती है। कहाँ रिलीज होती है? तो सराउंडिंग। यहाँ पे कितनी हीट हमने रिलीज कर दी, 3000 डिग्री टेम्परेचर को रिलीज किया है। यानी कि कभी पूछे कि thermit welding किस टाइप की वेल्डिंग है, तो हमारा ये एक्सोथर्मिक टाइप की वेल्डिंग है। दूसरी हमारी रिएक्शन में एंडोथर्मिक आते हैं, जिसे ऊष्मा शोषी भी कहते हैं, वहां पे हमारी हीट सराउंडिंग से ली जाती है। मगर हम यहाँ बात करते हैं thermit welding की, तो thermit welding हमारी एक एक्सोथर्मिक वेल्डिंग है। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दूसरा बात करते हैं, देखिए इस वेल्डिंग में हम जो एल्यूमिनियम का और आयरन ऑक्साइड का जो रेशियो लेते हैं, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। हर एग्जाम में जनरली आप देखेंगे तो ये रेशियो रटना नहीं, इसको समझना। देखिए हमारा ये एल्युमिनियम है और ये मैंने बताया आपको स्लैग है, मेल है, अनवांटेड है, तो हम इसे कम यूज करेंगे, तो इसकी जो परसेंटेज होती है वो 1 रखी जाती है, ठीक है। और हमारा जो आयरन है, आयरन हमें चाहिए क्यों? क्योंकि ये कास्टिंग में डाला जाता है। अभी हम इसके डिटेल कंस्ट्रक्शन को देखेंगे तो हमें ज़्यादा चाहिए, तो इसलिए आयरन की मात्रा जो होती है इसके रेशियो में 3 रखी जाती है, ठीक है। अब देखिए बच्चों बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, क्योंकि पेपर में ऐसे रट के जाते हैं वन रेशियो थ्री या थ्री रेशियो वन। अब मैं इसे थ्री रेशियो वन के रूप में लिखूं, देखिए थ्री रेशियो वन के रूप में मैंने लिख दिया, तो ये कंफ्यूज मत होना। याद रखना छोटा वाला हमेशा एल्युमिनियम होगा और बड़ा वाला आयरन होगा, ठीक है। यहाँ पे ये एल्युमिनियम होगा, यहाँ पे ये आयरन होगा। तो ऐसे रटिए मत कि थ्री रेशियो वन होती है, आप बोलिए कि एल्युमिनियम हमेशा वन रेशियो में और उसके रिस्पेक्ट में आयरन हमेशा 3 गुना होता है। यही इसकी केमिकल कंपोजिशन है। इसमें हम एक चीज और समझते हैं, इसमें जो समझने वाली चीज़ है, जब ये हम यहाँ रिएक्शन करवाते हैं एल्यूमिनियम का और आयरन ऑक्साइड का, तो हम यहाँ पे इस रिएक्शन को थोड़ा तेज करते हैं, क्योंकि नेचुरल फॉर्म में देखा जाए तो ये बहुत स्लो होगा, मगर हम इसे बहुत क्विक करते हैं। और क्विक करने के लिए हम जिसका यूज़ करते हैं उसको कहते हैं बेरियम, barium peroxide. ठीक है, ये है पेरोक्साइड। ये हमारा एक एजेंट है, मैं यहाँ लिख देता हूँ एजेंट है, जिसका काम केवल इतना है इस रिएक्शन को बहुत तेज कर देना। और ये इतना तेज कर देता है कि लगभग लगभग 30 सेकंड के अंदर, ये डिग्री लिख दिया सॉरी मैंने, ये सेकंड है, ये 30 सेकंड के अंदर इसका जो टेम्परेचर है वो 1500 डिग्री से 3000 डिग्री तक चला जाता है। तो ये था बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक इस thermit welding के बारे में। अब हम बात करते हैं इसकी डिटेल कंस्ट्रक्शन की। तो देखिए जो आपको diagram दिख रहा है, सबसे टॉप पे आपको देखेंगे यहाँ पे एक क्रूसिबल है। क्रूसिबल एक तरह से आप समझ लीजिए भट्टी टाइप होता है। इसमें होता क्या है, इसकी चारों तरफ की जो बाउंड्री होती है वो रिफ्रैक्टिव होती है। रिफ्रैक्टिव उस चीज़ को कहा जाता है जो हाई टेम्परेचर को भी बियर कर सकती है। इसके अंदर क्योंकि टेम्परेचर हमारा डेवलप होता है 3000 डिग्री सेंटीग्रेड, जो एक बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, उसको बचा, उससे बचाने के लिए ताकि ये खुद ना गल जाए, यहाँ पे रिफ्रैक्टिव लाइन रखी जाती है। इसके अंदर हमने रखा है एल्यूमिनियम ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड और जैसा मैंने अभी बात करा barium peroxide की हेल्प लेंगे ताकि यहाँ पे केमिकल रिएक्शन बहुत तेज हो। तो यहाँ पे इसको हम थोड़ा हीट करते हैं। हीट इसलिए करते हैं ताकि इसकी केमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो जाए। जैसे ही होता है, होगा क्या, 30 सेकंड के अंदर ये 3000 डिग्री तक टेम्परेचर को ले जाता है। एल्यूमिनियम ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके एल्यूमिनियम ऑक्साइड बना देता है, जो कि एक स्लैग है, मेल है, और आयरन अलग हो जाता है। यही आयरन हम यहाँ पे कास्टिंग में यूज करेंगे इस वेल्डिंग में। ठीक है, ये प्योरली प्योरली जाएगा। ठीक है, हीट डेवलप हो गई, वो मैंने आपको बता दिया। अब देखिए बहुत नीचे आसान है, यहाँ से कास्टिंग शुरू हो जाती है। अगर आपने कास्टिंग पढ़ा हो, जो हमारा टैपिंग पिन, पिन की हेल्प से ये मोल्टन मेटल नीचे डाला जाता है। अब नीचे डाला जाता है तो उसे डालने से पहले जो हमारे ऑब्जेक्ट है, जनरली हम रेल्स को जोड़ने के लिए इसका यूज़ करते हैं, रेल्स मतलब रेल पटरियों को। ठीक है, तो पहले हम रेल पटरियों के दोनों एजेस को थोड़ा हीट कर लेते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे प्री हीटिंग होल दिया हुआ है। उससे होगा क्या, जैसे ही हम यहाँ पे मोल्टन मेटल डालेंगे और हमारा जो दोनों एजिस हैं पटरियों के वो पहले से हीटेड पोजीशन में होंगे, तो बहुत स्ट्रॉन्ग जॉइंट बना लेंगे और बहुत ईजिली चिपक भी जाएंगे। अब बहुत सिंपल सी बात, स्क्रू से होता हुआ ये हमारा रनर से होता हुआ हमारा कास्टिंग ऑब्जेक्ट के अंदर चला जाता है। यहाँ पे हम रेल्स यूज़ कर रहे हैं, ऐसा नहीं है आप शाफ्ट की कास्टिंग को यानी शाफ्ट को जोड़ने के लिए या बहुत बहुत बड़े मशीन पार्ट्स को जोड़ने के लिए भी इसका यूज़ करते हैं। इसकी एक एडवांटेज क्या है, इसकी एक एडवांटेज ये है, इसके लिए हमें कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं चाहिए, ठीक है, यानी हम इसको कहीं पे भी ले जाके परफॉर्म कर सकते हैं एक केमिकल रिएक्शन के रूप में। तो इसका यूज़ हम जनरली करते हैं शाफ्ट को जोड़ने के लिए, टूटे हुए मशीन पार्ट्स को जोड़ने के लिए और सबसे इंपॉर्टेंट रेल रोड को जोड़ने के लिए। तो ये था दोस्तों हमारा thermit welding के बारे में। Thank you for watching.